प्रशांत जी का ये कहना है कि आप एक मुख्यमंत्री के पुत्र थे, आपकी माता जी मुख्यमंत्री रही, आपके पिताजी मुख्यमंत्री रहे, उस परिस्थिति में भी आप हाई स्कूल पास नहीं कर पाए, आप टेंथ पास नहीं कर पाए। कहने का मतलब कि शिक्षा के प्रति आपका क्या नज़रिया है? आप शिक्षा को दो नजर दो नज़रिए से देखते हैं कि जनसुराज एक पार्टी के रूप में परिवर्तित होगी उस दिन। प्रशांत जी उसकी विधिवत घोषणा पटना के गांधी मैदान में दो अक्टूबर को गांधी जयंती के अवसर पर करने जा रहा है। तो बिहार के बारे में, बिहार के सम्राट चौधरी के बारे में जो उनका बयान बयान आया, जो उन्होंने कहा कि पगड़ी उतार के और आज वो नीतीश जी के साथ हो लिए, इस तरह का बयान उनका नहीं होता। वो बिहार के हित के लिए है। अब किसी को अगर बीजेपी की राजद की बुराई कर रहे हैं तो राजद को लगता है कि हमारे पर प्रहार कर रहे हैं। बिल्कुल प्रशांत जी एक व्यापारी है, मैं इस चीज़ को मानता हूँ।
कोई संभावना ही नहीं।
वो बिहार से शिक्षा को लेके आ रहे हैं, बिहार में चिकित्सा को लेके आ रहे हैं, बिहार में रोज़गार को लेके आ रहे हैं। तो रोज़गार, चिकित्सा और शिक्षा बिहार की आवश्यकता है, उसका व्यापार जनसुराज करेगी यहाँ पे और हर घर में हर हाथ को रोज़गार देने का काम करेगी। कि एक अद्भुत घटना है और विश्व की सबसे बड़ी पार्टी का दम भरने वाली पार्टी के लिए भी एक ये देखने वाली बात होगी, सारी जनता के लिए एक देखने वाली बात होगी।
सुराज के मजबूत स्तंभ और लोक जनशक्ति पार्टी के पूर्व जिला अध्यक्ष अभिषेक कुमार सिंह जी मेरे साथ हैं और 2 अक्टूबर को प्रशांत किशोर जी का जो जनसुराज है वह एक पार्टी के रूप में परिवर्तित होने जा रहा है। अर्थात 2 अक्टूबर को कहा जा रहा है कि जनसुराज के जो प्रणेता हैं प्रशांत किशोर, वे एक पार्टी के नाम की घोषणा करेंगे। अर्थात 2 अक्टूबर से जो है जनसुराज एक पार्टी के रूप में तब्दील हो जाएगी। अभिषेक कुमार सिंह जी मेरे साथ हैं और जानने का प्रयास करेंगे कि क्या कार्यक्रम है दो अक्टूबर का। उसके अलावा कई अन्य राजनीतिक घटनाओं पे भी चर्चा करेंगे, राजनीतिक बिंदुओं पे भी चर्चा होगी। बहुत स्वागत।
जी बहुत बहुत धन्यवाद शंभू जी आपका और आपके जो व्यूअर्स जो इस चैनल को देखते हैं उनको भी मेरा बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार।
दो अक्टूबर को बड़ा चर्चा है पूरे उत्तर भारत में कि प्रशांत किशोर कुछ नया करने वाले हैं।
बिल्कुल शंभू जी, विश्व की ये पहली घटना होगी जहाँ जिस पार्टी की घोषणा होने जा रही है उस पार्टी के एक करोड़ संस्थापक सदस्य उस घोषणा के गवाह बनेंगे, साक्षी बनेंगे। एक करोड़ संस्थापक सदस्यों के साथ पार्टी की घोषणा होगी। मुझे लगता है कि ये विश्व की एक अद्भुत घटना है और विश्व की सबसे बड़ी पार्टी का दम भरने वाली पार्टी के लिए भी एक ये देखने वाली बात होगी, सारी जनता के लिए एक देखने वाली बात होगी कि जनसुराज एक पार्टी के रूप में परिवर्तित होगी उस दिन। प्रशांत जी उसकी विधिवत घोषणा पटना के गांधी मैदान में दो अक्टूबर को गांधी जयंती के अवसर पर करने जा रहे हैं।
प्रशांत जी का एक बयान बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है। प्रशांत जी लगातार कह रहे हैं कि अगर मेरी सरकार बनती है, गवर्नमेंट फॉर्मेशन जो है जनसुराज के नेतृत्व में होता है बिहार में, तो ओथ के एक घंटे के बाद जो है, शपथ ग्रहण के एक घंटे के बाद हम लोग जो है दारूबंदी कानून को समाप्त कर देंगे।
जी बिल्कुल, उन्होंने बहुत ही मजबूती के साथ कहा है और दारूबंदी आज भी बिहार में नहीं है।
कहने को दारूबंदी कर दिया गया, सभी लोगों ने समर्थन भी किया, लेकिन दस वर्षों के भीतर आज हर घर में होम डिलीवरी दारू के रूप में हो रहा है, राजस्व की हरी हानि हो रही है बिहार की, और उसका सीधे असर विकास कार्यों पे पड़ रहा है, हमारी पुलिसिंग पे पड़ रहा है। पुलिस अपराध छोड़ के और दारू और दारू के पीछे दौड़ रही है। दारू के कारोबार करने वालों का एक पैरेलल साम्राज्य इस बिहार में खड़ा हो गया है।
गवर्नमेंट फॉर्मेशन होगा तब ना। अभी तो ललन जी कह रहे हैं कि प्रशांत किशोर जी विशुद्ध रूप से एक व्यापारी हैं, अपना माल बेचने आए हैं और माल बेचेंगे फिर यहाँ से निकल जाएँगे।
बिल्कुल बिल्कुल प्रशांत जी एक व्यापारी है, मैं इस चीज़ को मानता हूँ।
सरकार बनाने की कोई संभावना ही नहीं है।
वो बिहार से शिक्षा को लेके आ रहे हैं, बिहार में चिकित्सा को लेके आ रहे हैं, बिहार में रोज़गार को लेके आ रहे हैं। तो रोज़गार, चिकित्सा और शिक्षा बिहार की आवश्यकता है, उसका व्यापार जनसुराज करेगी यहाँ पे और हर घर में हर हाथ को रोज़गार देने का काम करेगी। मुझे लगता है कि प्रशांत किशोर जैसा व्यवसायी हर व्यक्ति को होना चाहिए, जिसको अपने बिहार के लोगों के बारे में चिंता है, बिहार के नौनिहालों के बारे में चिंता है, बिहार की दशा और दुर्दशा की चिंता है।
तेजस्वी जी का बयान एक बार आया था, तेजस्वी जी कह रहे थे कि कौन है प्रशांत किशोर, हम जानबे नहीं करते हैं उनको। प्रशांत जी लगातार तेजस्वी को चुनौती दे रहे हैं और कह रहे हैं जो नौवीं फेल हैं। नौवीं फेल शब्द का प्रयोग बार बार प्रशांत किशोर कर रहे हैं तेजस्वी यादव के लिए। कहाँ तक यह उचित?
देखिए, प्रशांत जी को नहीं जानना ये तेजस्वी का कहना अपने आप में हास्यास्पद है, वो उनकी हताशा को दर्शाता है। और रही बात नौवीं फेल की, तो प्रशांत जी का चोट कोई व्यक्तिगत तेजस्वी जी पे नहीं है। प्रशांत जी का ये कहना है कि आप एक मुख्यमंत्री के पुत्र थे, आपकी माता जी मुख्यमंत्री रही, आपके पिताजी मुख्यमंत्री रहे, उस परिस्थिति में भी आप हाई स्कूल पास नहीं कर पाए, आप टेंथ पास नहीं कर पाए। कहने का मतलब कि शिक्षा के प्रति आपका क्या नज़रिया है? आप शिक्षा को दो नजर दो नज़रिए से देखते हैं। विश्व के जितने भी महानतम आप इवन ये अंबेडकर साहब ने कहा है कि शिक्षित बनो, लेकिन आप बात करते हैं अंबेडकर साहब की, आप बात करते हैं संविधान की, और कार्य सीधे उलट है। तो उनका ये चोट है कि जो व्यक्ति खुद शिक्षित नहीं हो पाए, सारी सुविधा के रहने के बाद लालू जी ने भी उस पर ध्यान नहीं दिया। वही हाल बिहार की जनता के साथ, बिहार के लोगों के साथ किया गया। अब देखिए, जेपी यूनिवर्सिटी है, कितना लेट चलता है उसका सेशन, बच्चों का परीक्षा कितना बाधित होता है, बीए करने में पाँच पाँच साल छः छः साल लग जाते हैं यहाँ पे। तो ये हमारी व्यवस्था है, ये हमारी सोच है, उसी पे चोट है प्रकाश जी का, प्रशांत जी का। और वो कहते हैं कि हमारे जो तेजस्वी जो नौवीं फेल है।
बार बार तेजस्वी और लालू यादव को ही चुनौती देते हैं प्रशांत किशोर। भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड पे बहुत कम कुछ बोलते हैं। एक बार एक और बयान आया था आज से तीन चार दिनों पहले, प्रशांत किशोर जी यह कहते हुए नजर आ रहे हैं कि लालू यादव को केवल अपने पुत्र की चिंता है और पुत्र मोह में अंधे हो गए हैं। लालू यादव जी अपने बेटा को राजा बनाना चाहते हैं, बाकी बिहार के लोगों के पुत्र की चिंता लालू जी को नहीं है।
देखिए, प्रशांत जी बिहार की लड़ाई लड़ रहे हैं और उस बिहार की लड़ाई में वो बराबर कहते हैं कि तीस वर्षों से बिहार चला गया। तो उस तीस वर्षों में लालू जी की भी सरकार रही, तेजस्वी जी की भी सरकार, उप मुख्यमंत्री रहे वो, नीतीश जी की भी सरकार रही और नीतीश जी के साथ भाजपा बराबर की साझेदार रही। तो किसी का उनका ये नहीं कि, कि किसी एक व्यक्ति पे तीस वर्षों के भीतर जो लोग सत्ता के कुर्सी पर रहा उन्होंने बिहार बिहार के साथ खिलवाड़ किया। और जहाँ तक भाजपा की बात, आपने कहा कि भाजपा पर प्रहार नहीं करते हैं, तो सीधा हर मीटिंग में उन्होंने कहते हैं कि भाजपा और नरेंद्र मोदी और अमित शाह बिहार को बिहार के नज़रिए से ना देखकर सीटों के नज़रिए से देखते हैं।
विपक्ष तो कहता है कि भारतीय जनता पार्टी की बी टीम के रूप में काम कर रहे हैं पीके बिहार में।
क्या आपको लगता है क्या ऐसा? बी टीम के रूप में अगर काम करते हो तो बिहार के बारे में, बिहार के सम्राट चौधरी के बारे में जो उनका बयान बयान आया, जो उन्होंने कहा कि पगड़ी उतार के और आज वो नीतीश जी के साथ हो लिए, इस तरह का बयान उनका नहीं होता। वो बिहार के हित के लिए है। अब किसी को अगर बीजेपी की राजद की बुराई कर रहे हैं तो राजद को लगता है कि हमारे पर प्रहार कर रहे हैं, बीजेपी की बुराई कर रहे हैं तो बीजेपी को लगता है हमारे पर। सत्ता में तो आप ही है ना, सवाल तो आप ही से होगा, सवाल बीजेपी से होगा या कांग्रेस तो होगा नहीं।
कितने सीटों पे आप लोग चुनाव लड़ेंगे बिहार
हम पूरी तैयारी के साथ 243 सीटों पे प्रशांत किशोर जी जो हमारे जनसुराज के प्रणेता है, उनके नेतृत्व में, उनके दिशा निर्देशन में उनकी भूमिका वही रहेगी रणनीति रणनीतिकार की। जनसुराज के रणनीतिकार के रूप में उनके दिशा निर्देशन में हम 243 सीटों पे पूरे बिहार में चुनाव लड़ेंगे और मजबूती के साथ लड़ेंगे, जीतने के लिए लड़ेंगे।
में? गठबंधन किनसे होगा? गठबंधन किनसे होगा?
जब हम 243 सीट की बात कर रहे हैं तो गठबंधन का उसमें बात ही नहीं आता है। दो सौ
कहा जाता है कि बिहार में बगैर गठबंधन का सरकार बनाना बड़ा कठिन है।
इस सारे मिठक को इस बार प्रशांत किशोर जनसुराज का जो सैलाब आएगा वो तोड़ने का काम करेगा और बिहार एक बदलाव के लिए, अपने पुरातन अस्तित्व को प्राप्त करने के लिए, बिहार रोजगार के लिए, बिहार चिकित्सा के लिए, सुरक्षा के लिए और शिक्षा के लिए जनसुराज के नेतृत्व में एक
मोदी के भगवा लहर के सामने आपका झंडा कितना टिक पाएगा?
मोदी का भगवा लहर यहाँ रुक जाएगा। यह बात जब विकास की हो रही है तो उस विकास में मोदी का भगवा लहर भी आता है, हमारे अल्पसंख्यक भाई भी आते हैं, उस समुदाय के सारे समुदाय के लोग आते हैं, चाहे वो अगड़ा हो, चाहे पिछड़ा हो, चाहे अति पिछड़ा हो। जब विकास होगा तो सभी का विकास होगा, जब कॉलेज खुलेंगे तो सभी के लिए खुलेंगे, जब रोजगार होगा तो सभी के लिए होगा। और अगर जहाज़ डूबेगा तो उस जहाज़ जहाज़ पर बैठने वाले सारे लोग डूबेंगे, चाहे वो बुद्धिजीवी हो, चाहे मिडिल क्लास हो, चाहे अपर क्लास हो, चाहे लोअर क्लास हो।
अल्पसंख्यक लोग वर्ग के लोग जो हैं खासे नाराज़ हैं और कई अल्पसंख्यक समाज के जो नेता हैं उनका कहना है कि 2014 में यही प्रशांत किशोर भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में लाए थे। अल्पसंख्यक समाज के लोग प्रशांत किशोर का साथ नहीं देंगे। राष्ट्रीय जनता दल के कई अल्पसंख्यक नेताओं का कहना है।
नहीं देखिए, आज तो ज़मीन खिसक गई है। बिहार में जो मैं देख रहा हूँ, एक स्वाभाविक रुझान अल्पसंख्यकों का प्रशांत जी के प्रति, जनसुराज के प्रति वो दिखाई दे रहा है। अभी आपने देखा होगा, इसके पहले नहीं होता कि अल्पसंख्यक का उतना बड़ा सम्मेलन बापू सभागार में बिहार के हर कोने से हमारे अल्पसंख्यक भाई उसमें आने का काम किए। और उनके पास जो थीम है अल्पसंख्यक के लिए, आज तक अल्पसंख्यक को वोट बैंक समझा गया और हम कह रहे हैं कि उनकी आबादी के हिसाब से उनको हम सीट देंगे। हम 40 सीट देने का काम करने जा रहे हैं। कौन सा दल ऐसा काम किया? उन्होंने ओपन चैलेंज दिया तेजस्वी जी को कि आ, आप जहाँ मुसलमान को टिकट देंगे मैं वहाँ टिकट नहीं दूंगा। इस तरह का जिगरा, इस तरह का हिम्मत। तो प्रशांत जी अल्पसंख्यक के साथ सिर्फ वोट बैंक का व्यवहार नहीं करेंगे, उनके समुचित उत्थान के लिए काम करने जा रहे हैं।
माई समीकरण को कितना तोड़ पाएंगे प्रशांत किशोर?
माई समीकरण तो टूट गया है। आज माई समीकरण बिहार में है कहाँ?
वो तो पहले ही दरक गया है। हम लोग थोड़ा सा मेहनत करके उस समीकरण को हम हमेशा के लिए ख़त्म कर देंगे और एक नया समीकरण बनेगा जो बिहार का समीकरण होगा, बिहार के विकास का समीकरण होगा, तो सारे जात और जमात के लोग रहेंगे।
अभिषेक कुमार सिंह जी क्या सोच रहे हैं प्रशांत किशोर की पार्टी बनेगी, उसमें आपकी भूमिका क्या होगी? और महाराजगंज जो आपका विधानसभा क्षेत्र है जहां से आप पूर्व में भी चुनाव लड़ चुके हैं, इस बार क्या रहेगा आप?
नहीं, बिल्कुल पार्टी की जो भी भूमिका, जो भी जिम्मेदारी सारे साथी बैठ बैठ के तय करेंगे। साथी जिसको जो भूमिका देना चाहेंगे वो भूमिका हम लेने का काम करेंगे। और उसके बाद महाराजगंज मेरा क्षेत्र रहा, मैं चुनाव लड़ा भी वहाँ पे हूँ और अगर सबकी इच्छा रही, सारे साथियों की राय रही, सभी लोगों के मत रहे, तो फिर वहाँ से चुनाव लड़ूंगा।